ये देखिए, ये आर्टिकल ChatGPT ने लिखा है। नंबर ऑफ वर्ड्स देखिए, इसे मैं कॉपीस्केप प्रीमियम में चेक करता हूं, हंड्रेड परसेंट यूनिक। अभी डुप्लीकेटर में भी चेक करेंगे, हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल। सिर्फ ये आर्टिकल नहीं, ये मेटा टैग्स, ये एफएक्यूज और तो और ये इमेज भी एआई से ही बनाई है, एकदम यूनिक। जब से ChatGPT लॉन्च हुआ है तब से बहुत ही ट्रेंड में है। Everybody wants to know how can he use ChatGPT to get some creative ideas, save his time, grow his business or make some cool income. ChatGPT सही मायनों में एक गेम चेंजर है, फ्यूचर ऑफ एआई है। कितनी ही पॉसिबिलिटीज हैं ChatGPT से म्यूजिक बनाना, कोड बनाना, एडवाइस लेना बिजनेस के बारे में, रिलेशनशिप्स के बारे में, स्टोरी एंड ऐसे लिखना, बिजनेस आइडियाज जनरेट करना, पैसे कमाना, इंटरव्यूज के लिए प्रिपेयर करना और इससे भी ज़्यादा। मैं एक कंटेंट क्रिएटर हूं, तो मैंने सोचा चलो ChatGPT को यूज़ किया जाए मेरे ब्लॉग्स के लिए कंटेंट लिखने के लिए। And I was surprised, ChatGPT ने एकदम ओरिजिनल कंटेंट लिखा सिर्फ दस से पंद्रह मिनट में। क्वालिटी की बात करूं, जितना मुझे फ्रीलांस कंटेंट राइटर्स का एक्सपीरियंस है, जितने मैं ब्लॉगर्स के कंटेंट को देखता हूं, ऐसे ninety percent content writers and bloggers के कंटेंट से बेटर कंटेंट। आप कह सकते हैं कि ChatGPT content writing machine है, जिसे अगर दिमाग से यूज करो और डिटेल्ड प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस दो तो ओरिजिनल एंड प्लेजरिज्म फ्री दो दो हजार वर्ड्स के कंटेंट लिख सकता है सिर्फ दस पंद्रह मिनट में। फिर क्या, अलग-अलग ब्लॉग्स पर निश बनाओ, हाई सीपी वाले ब्लॉग्स पर निश बनाओ और कमाओ जितना कमाना है। लेकिन, लेकिन एक इश्यू है, वो है इनविजिबल Watermark, जिसके थ्रू गूगल डिटेक्ट कर सकता है आपके एआई कंटेंट को। तो ये Watermark है क्या और इसे कैसे छुटकारा पाया जाए इससे, ये भी बताता हूं। तो अभी हम ChatGPT पर आए हैं और यहाँ पर हम कोई एक कीवर्ड लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए एक कीवर्ड है मनी अर्निंग गेम्स। तो सबसे पहले मुझे चाहिए लिस्ट ऑफ कीवर्ड्स जो कि मैं यूज़ कर सकता हूँ, टारगेट कर सकता हूँ अपने आर्टिकल में। तो मैं इसी से पूछ लेता हूँ कि अगर कोई कीवर्ड सजेस्ट करता है मुझे, सो, तो देखिए कितने अच्छे कीवर्ड्स ये हमको सजेस्ट कर रहा है। लेकिन मुझे चाहिए ऐसे कीवर्ड्स जो कि रियल में सर्च होते हैं गूगल में, जिनका सर्च वॉल्यूम हो अच्छा खासा। तो मैं या तो गूगल का कीवर्ड प्लानर भी यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पर देखिए गूगल का कीवर्ड प्लानर में अगर मैं मनी अर्निंग गेम्स डालता हूँ तो ये मनी अर्निंग गेम्स के ट्वेंटी सेवन थाउजेंड सर्चेज हैं, मंथली वॉल्यूम है इसका। फिर उसके बाद यहाँ पर और भी कीवर्ड्स हैं जो देख सकते हैं कितना कितना इनके सर्चेज हैं। और अगर आपके पास कोई प्रीमियम टूल्स का एक्सेस है जैसे कि एच रेफ या सेमरश, तो वहाँ से भी आप कीवर्ड्स का आइडिया ले सकते हैं। यहाँ पर भी देखिए कीवर्ड्स काफ़ी अच्छे से सजेस्ट कर रहा है।
सेम कीवर्ड्स के बेसिस पे मैंने कीवर्ड्स फाइंड आउट किए हैं। तो मान लीजिए कि यहाँ से मैं कोई पांच कीवर्ड्स लेता हूँ और उन कीवर्ड से मुझे अपना आर्टिकल्स एक लिखवाना है और उसे ऑप्टिमाइज भी करना है, SEO content मुझे अगर चाहिए तो मेरे पास लिस्ट ऑफ कीवर्ड्स आ गए हैं और लिस्ट ऑफ कीवर्ड से मुझे सबसे पहले अपने कंटेंट के लिए, अपने आर्टिकल के लिए एक टाइटल, बेस्ट वाला टाइटल जनरेट करना है। तो मैं ChatGPT को ही यूज़ करूँगा टाइटल जनरेट करने के लिए। तो मैं, मैं कमांड यहाँ पर देता हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने कमांड दिया, I want to write a unique and original article, I have list of keywords to use in the article to make it SEO friendly, please suggest me good titles using these keywords. तो यहाँ पर मैंने कीवर्ड्स भी डाल दिए। अभी मैं यहाँ पर कमांड देता हूँ तो देखिए ChatGPT किस तरह से टाइटल्स जनरेट कर रहा है मेरे लिए। Unleashing the potential of money earning games, एक comprehensive guide, real money real fun, the best games to earn cash online, ये भी एक अच्छा टाइटल्स है। तो इसने पांच टाइटल्स, अ, मेरे लिए जनरेट किए हैं, लेकिन मुझे और टाइटल चाहिए तो फ्यू मोर मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर। Money making magic, the best games to earn cash, ये भी अच्छा है, ये भी एक अच्छा टाइटल है। Gaming for profit, how to make money with online games, ये भी अच्छा है। तो यहाँ पर देखिए इसने और दस टाइटल्स दिए हैं मुझे, तो मैं कोई से भी टाइटल के जा, साथ जा सकता हूँ जो कि मुझे अच्छा लग रहा है। तो चलिए मान लीजिए कि मैं ये वाला टाइटल यूज़ करता हूँ या ये वाला टाइटल मैं यूज़ कर सकता हूँ, राइट, फर्स्ट वाला। तो जैसे मैंने लिखा कि first topic looks better, write a good and detailed outline for the first topic. और अगर मुझे चाहिए तो मैं ये टाइटल कॉपी भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मेरे लिए एक आउटलाइन तैयार करेगा, एक बेस्ट वाली आउटलाइन। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले इसने इंट्रोडक्शन लिखा, इंट्रोडक्शन में आ, तीन पॉइंट्स लिखे हैं। उसके बाद सेकंड हेडिंग है अंडरस्टैंडिंग मनी अर्निंग गेम्स, फिर पॉपुलर मनी अर्निंग गेम्स उसके नेक्स्ट हेडिंग है, उसके अंदर भी अलग-अलग पॉइंट्स हैं, how to get started, conclusion, और फिर लास्ट में ये रेफरेंसेस भी दे रहा है। सो हमारा नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन रहेगा कि मेरे लिए एक इंट्रोडक्शन तैयार करे बहुत ही अच्छा वाला, using all the keywords. So मैंने लिखा I want to use these keyword throughout the article. First keyword is the main focus keyword, remaining keywords are the secondary and important keywords. So use all the keywords throughout the article while writing the article. So start with introduction. तो ये देखिए इसने इंट्रोडक्शन लिखा है, लेकिन ये इंट्रोडक्शन उतना कैची नहीं लग, लग रहा है, उतना अट्रैक्टिव नहीं लग रहा है। तो मैं क्या करूँगा, इसे वापस से इंस्ट्रक्शन दूंगा, write a good and catchy introduction and add some statistics.
यहाँ पर देखिए स्टैटिस्टिक्स भी लिख रहा है। यहाँ पर देखिए इसने फिर से इंट्रोडक्शन लिखा है, लेकिन अगर आपको फिर से इंट्रोडक्शन पसंद नहीं आया तो वापस से आप इसको बोल सकते हैं write a good and catchy and detailed introduction and add some more statistics. तो यहाँ पर देखिए इसने एक नया इंट्रोडक्शन मुझे दिया है, तो ये इंट्रोडक्शन मैं यूज़ कर सकता हूँ अपने आर्टिकल में। अगर आपको चाहिए कि आप एडवांस English में लिखना चाहते हैं ये सेम इंट्रोडक्शन को आपकी, क्योंकि ऑडियंस थोड़ी ज़्यादा नॉलेजेबल है, तो आप इसी को कमांड दे सकते हैं इस तरह से, write introduction in the style of Shobhaa De और शशि थरूर और या फिर सिंपली एडवांस English. तो पहले वाले इंट्रोडक्शन और इस इंट्रोडक्शन में आप इजीली चेक कर सकते हैं कितना डिफरेंस है लैंग्वेज का। सो, अभी हमारा इंट्रोडक्शन रेडी हो गया है। अभी हम फर्स्ट पॉइंट के बारे में लिखते हैं, तो write about first point and add some detailed statistics and references. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो कन्वर्सेशन है उसको ये समझता है। हमने इतने सारे इसको कमांड दिए, उसके बाद भी इसको मालूम है कि इसको फर्स्ट पॉइंट का क्या मीनिंग है इसके लिए। और फर्स्ट पॉइंट में इसने अभी ए को कवर किया है, उसके बाद बी और सी को भी कवर करेगा। तो यहाँ पर देखिए रेफरेंसेस का इसने एक अलग से सब हेडिंग बनाया है और उसमें वहाँ पर इसने रेफरेंसेस लिखी लिखे हैं। जैसे कि हम आर्टिकल में लिंक के थ्रू रेफरेंसेस देते हैं, उस तरह से रेफरेंसेस नहीं लिखे हैं। तो यहाँ इसने ए पॉइंट तो लिखा है लेकिन बी और सी पॉइंट नहीं लिखा। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट इसने कवर कर लिया है, फर्स्ट हेडिंग कवर हो चुकी है। उसके बाद सिक नेक्स्ट है पॉपुलर मनी अर्निंग गेम्स। ये देखिए, तो यहाँ पर इसने पॉपुलर मनी अर्निंग गेम्स के को कवर किया है, पांच गेम्स को इसने कवर किया है यहाँ पर।
लेकिन मुझे चाहिए दस या पंद्रह गेम्स, तो write about ten more games and write about the number of downloads. You ये भी लिख सकते हैं हम, number of downloads and ratings on Google Play और ऐप स्टोर। तो हम इस तरह से अगर इंस्ट्रक्शन देते हैं तो देखते हैं कि ये किस तरह से लिखता है। तो देखिए इसने सिक्स से चालू किया है, यहाँ पर ये पूरे स्टेटिस्टिक्स भी लिख रहा है, सबके कितने डाउनलोड्स हैं, कितने रेटिंग्स हैं उनके। Now write the next point. ये देखिए कितना डिटेल में लिखा है इसने। Next point, getting started with money earning games. Write the next point. Now the same, write the. तो देखिए लास्ट में इसने एडिशनल रिसोर्सेज के बारे में लिख रहा है, legal consideration, responsible game gambling, बहुत सारे चीज़ों के बारे में आइडियाज़ दे रहा है आर्टिकल में। तो ऑलमोस्ट ख़त्म कर चुका है chat gpt article writing को। आर्टिकल हमने इससे लिखवा दिया है। तो अभी क्या कर सकते हैं आप आर्टिकल्स में जहाँ जहाँ इसने जो जो डिटेल दी है वो सारी के सारी एक जगह कॉपी कर सकते हैं अपनी वर्ड फाइल में। लेकिन अगर आपको चाहिए कि ChatGPT सारी की सारी जितना भी कंटेंट है वो एक जगह पर आपको खुद ला के दे दे, तो आप उसको फिर से इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं कि I want to copy the complete article, entire article in one place और वन डॉक्यूमेंट। देखते हैं डॉक्यूमेंट में देता है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग इसने लिखा है कि I am sorry but as a responsible A I I can't provide you a copy of the entire article in one document as it may be a violation of OpenAI's use case policy and copyright laws. However, I provided with you with a detailed outline of an article including different sections, subheadings, statistics and references. So you can use this information to write your own unique and original article. So या तो आप अपनी कमांड चेंज कर सकते हैं या फिर आप जितने भी डिफरेंट डिफरेंट सब हेडिंग्स और सब जो सेक्शंस इसने दिए हैं उनको कॉपी करके एक प्लेस पर ला सकते हैं, एक डॉक्यूमेंट्स में लेके कॉपी कर सकते हैं। तो अभी पूरा आर्टिकल हम कॉपी कर लेते हैं गूगल डॉक्स में। तो यहाँ पर देखिए मैंने ऑलरेडी कॉपी कर चुका हूँ ये सारा का सारा आर्टिकल। ये देखिए, सिर्फ मेन मेन जो कंटेंट है जो ChatGPT ने लिखा है उसी कंटेंट को मैंने कॉपी किया है। अभी हम मेटा टैग्स भी क्रिएट कर सकते हैं ChatGPT के through. So suggest me some good meta tags for this topic, adding all the keywords. तो यहाँ पर इसने जो टाइटल और मेटा डिस्क्रिप्शन हमको सजेस्ट किया है वो कीवर्ड्स जो ChatGPT के कीवर्ड्स हैं उनको भी उसने ऐड किया है। तो हम अपने कीवर्ड्स लेंगे जो हमारे कीवर्ड्स हैं। तो यहाँ पर देखिए टाइटल और मेटा डिस्क्रिप्शन दोनों भी आ चुके हैं। तो हमारा पूरा का पूरा आर्टिकल अभी रेडी हो चुका है। तो ये वो आर्टिकल है और अगर आर्टिकल्स के मैं वर्ड काउंट देखता हूँ यहाँ पर आइए तो देखिए ऑलमोस्ट 2200 वर्ड्स का ये आर्टिकल है। अभी हम देखेंगे कि ये आर्टिकल यूनिक है या नहीं, या कॉपीस्केप पास करता है या नहीं। तो मैं पूरा आर्टिकल कॉपी कर लेता हूँ और कॉपीस्केप का ये प्रीमियम सर्च है, देखिए प्रीमियम सर्च में मैं इसको चेक करता हूँ। प्रीमियम सर्च में तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कह रहा है ट्वेंटी सेंट की लिमिट है, ओवर राइट। तो यहाँ पर देखिए no result found for the text you pasted 2276 words. तो चलो हम डुप्लीचेकर में भी चेक कर लेते हैं। तो ये डुप्लीचेकर है, यहाँ पर मैं अपने कंटेंट को पेस्ट करता हूँ, लेकिन यहाँ पर थाउजेंड वर्ड्स की ही लिमिट है, हम सिर्फ थाउजेंड वर्ड्स लेंगे। तो यहाँ से इंट्रोडक्शन से मैं ले सकता हूँ और ये देखिए फर्स्ट 900 वर्ड हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करता हूँ और चेक प्लेजरिज्म। तो यहाँ पर देखिए टू परसेंट प्लेजरिज्म है और नाइन्टी एट परसेंट यूनिक है, मतलब कि ये हंड्रेड परसेंट यूनिक ही समझ सकते हैं क्योंकि टू परसेंट प्लेजरिज्म ईजीली एक्सेप्टेबल है और बहुत सारे यूनिक कंटेंट में भी इस तरह से आपको ये डुप्लीचेकर दिखा सकता है। इतना ही नहीं, हम ए आई का यूज़ करके इमेजेस भी क्रिएट कर सकते हैं और इसके लिए जैसे मैं यूज़ करूँगा ये मिड जर्नी। मिड जर्नी में यहाँ से मैंने अकाउंट बनाया है, आप भी अकाउंट बना सकते हैं। यहाँ पर आपको टाइप करना है इमेजिन और यहाँ पर प्रॉम्प्ट आएगा। यहाँ पर आप अपना जो भी क्वेरी है इमेज जिससे भी क्रिएट करना, देख सकते हैं आप किस तरह से लोग कमांड दे रहे हैं इमेजेस क्रिएट करने के लिए। तो मुझे अपने आर्टिकल के लिए इमेज बनाना है तो मैं कमांड दे सकता हूँ like a student playing online games and making huge money. तो ये देखिए मेरा इमेज रेडी हो गया है और यहाँ पर देखिए चार इसने अलग-अलग इमेजेस दिए हैं। जो इमेज मुझे अच्छा लगे वो इमेज को मैं यूज़ कर सकता हूँ अपने blogpost के लिए। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही यूनिक और बहुत ही क्रिएटिव इमेज इसने मिड जर्नी ने मुझे क्रिएट करके दिए हैं और मैं इसे कैनवा में साइज़ करके अपने blogpost में यूज़ कर सकता हूँ। सो, आपने देखा किस तरह से ChatGPT यूज़ करके हमने एक ओरिजिनल content बना लिया, लेकिन क्या वाकई में ये ओरिजिनल है? कॉपीस्केप तो पास हो गया, लेकिन क्या ये AI watermark test पास कर सकता है? अगर मैं इस content में से कोई एक पैराग्राफ कॉपी करता हूं तो ये देखिए ये एक टूल है, आ, copy leaks AI content detector. इसमें अगर मैं पेस्ट करता हूं तो ये देखिए यहां शो कर रहा है एआई टेक्स्ट। अगर मैं इस, आ, इसी में मेरी वेबसाइट का कोई टेक्स्ट कॉपी करता हूं जो, आ, मेरी वेबसाइट के किसी, आ, राइटर ने लिखा है, तो यहां पर देखिए human text. According to this report, OpenAI researchers have developed cryptographic watermarking that will aid in detection of content created through an OpenAI product like ChatGPT. OpenAI researchers ने ये भी कहा है कि ChatGPT के नेक्स्ट वर्जन में ये watermarking आ सकता है। गूगल के जॉन मुलर्स के हिसाब से AI content Google की गाइडलाइंस के अगेंस्ट है एंड इस टाइप का कोई भी content जिसमें ओरिजिनलिटी ना हो वो स्पैम ही है। तो जब ये छोटा सा टूल AI content detect कर सकता है तो सोचिए ये गूगल है, आप ही बताइए गूगल इजीली डिटेक्ट कर सकता है या नहीं। तो सवाल ये है कि ChatGPT को यूज करना है या नहीं, क्या इससे आपका ब्लॉग रिव्यू लिख सकते हैं? चलो ChatGPT से ही पूछते हैं। Can I write an original article like a content writing expert using ChatGPT? तो देखिए इसका आंसर ये कहता है कि ये आइडियाज़ दे सकता है आपको, आ, एक ओरिजिनल आर्टिकल लिखने के लिए, लेकिन इसके ऊपर डिपेंड रहना सरासर गलत है। और अगर आप गूगल के लिए लिखना चाहते हो, गूगल में रैंक करना चाहते हो अपने आर्टिकल से, तो गूगल को बेसिकली फ्रेश content ज़्यादा अच्छे लगते हैं और उन फ्रेश content को ही वो रैंक करने की कोशिश करता है। तो मैं पूछता हूँ कि फ्रेश content लिख सकता है कि नहीं। तो देखिए ये यहाँ पर कहता है कि जो इसके नॉलेज की कट ऑफ लिमिट है वो 2021 तक ही है। अगर 2022 के content लिखना है या 23 के content लिखना है तो ये हेल्प कर सकता है, लेकिन आपको ये एकदम ओरिजिनल रिसेंट आर्टिकल्स लिख के नहीं दे सकता। तो next I last, can I grow a blog using AI content? तो यहाँ पर इसका आंसर देखिए, यहाँ पर ये कहता है कि AI generated content is not the same as human written content. और यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर देखिए AI generated content is just one tool that can be used to grow a blog, but it should not be relied on entirely.
A blog that is consistently updated with high quality human written content that is tailored to your target audience is more likely to attract and retain readers in the long run. So आपने देखा कि किस तरह से ChatGPT यूज करके हमने एक ओरिजिनल content बना लिया। ChatGPT एक बहुत ही कमाल का हथियार है, लेकिन ये सिर्फ स्किल्ड लोगों के लिए है, स्किल्ड राइटर्स, स्किल्ड ब्लॉगर्स इस पर पूरी तरह डिपेंडेंट नहीं रह सकते। एक राइटर, एक ब्लॉगर का सबसे मेन टाइम जाता है रिसर्च करने में, तो अपनी नॉलेज एंड अपनी स्किल्स यूज करके आप इस रिसर्च टाइम को ऑलमोस्ट 20% तक लेके आ सकते हैं। आपके content की आउटलाइन के लिए इसे यूज कर सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, ओपनिंग लाइंस या फिर intro बनवा सकते हैं। According to Google it's fair to use meta tags generated by AI tools. तो कैसे आएगी राइटिंग स्किल्स? मिस्टर अश्विन होनावर, जो कि डीमैटिक के साथ पिछले 7 सालों से जुड़े हुए हैं, 28 सालों से ज़्यादा का उनका content writing का एक्सपीरियंस है। अगर आप चाहेंगे तो हम उनको इनवाइट करेंगे content writing आपको सिखाने के लिए। कमेंट करके जल्दी से बताइए क्या आप उनसे content writing सीखना चाहते हैं।